कुत्तों को क्या शाप दिया था द्रौपदी ने? द्रौपदी ने पांडवों के साथ रहने के लिए एक नियम बनाया था। अर्जुन ने एक बार वो नियम तोड़ दिया। उनसे वो गलती हुई थी कुत्तों के कारण। रोहित मिश्र का आलेख। पांचाल राज्य के राजा द्रुपद ने अपनी बेटी द्रौपदी का स्वयंवर अपनी राजधानी काम्पिल्य में रखा था। शर्त थी कि जो भी व्यक्ति पानी में छवि देखकर ऊपर घूमती मछली की आंख पर निशाना लगाएगा, उसी से द्रौपदी का विवाह होगा। स्वयंवर में तमाम राजा पहुंचे, हिस्सा लिया और असफल हुए। आखिर में ब्राह्मण वेश में पांचों भाइयों संग पहुंचे अर्जुन ने ये कारनामा कर दिया। द्रौपदी ने उनके गले में वरमाला डाल दी। द्रौपदी को लेकर अर्जुन पहुंचे कुंती के पास और कहा कि भिक्षा लेकर आया हूं। कुंती ने यह जाने बिना कि भिक्षा क्या है, अर्जुन से कहा कि उसे पांचों भाइयों में बांट लो। इस तरह से द्रौपदी पांचों भाइयों की हो गईं। जब द्रौपदी को अपने बंट जाने का एहसास हुआ तो उन्होंने एक शर्त रखी। शर्त कि एक बार में वो एक ही भाई के साथ रहेंगी। तब पांडवों में से कोई दूसरा भाई उनके कक्ष में नहीं आ सकता। अगर कोई इस नियम का उल्लंघन करता है तो उसे एक साल का वनवास झेलना पड़ेगा। सभी ने इस शर्त को मान लिया। तय किया गया कि जो भी भाई द्रौपदी के कक्ष में जाएगा, वो अपनी पादुका यानी अपना जूता कक्ष के बाहर छोड़ देगा। इससे सभी को अंदाजा हो जाएगा कि कोई दूसरा भाई द्रौपदी के साथ है। एक बार द्रौपदी के साथ युधिष्ठिर थे, लेकिन तभी कक्ष में अर्जुन भी पहुंच गए। उन्होंने दोनों को साथ देख लिया। इससे द्रौपदी और युधिष्ठिर तो लज्जित हुए ही, अर्जुन भी शर्मसार हो गए। लज्जित द्रौपदी को अर्जुन पर खूब गुस्सा आया। उन्होंने बेहद गुस्से में अर्जुन से पूछा कि क्या उन्हें बाहर पादुका नहीं दिखी? इस पर सिर नीचे किए अर्जुन ने कहा, नहीं। इसके बाद अर्जुन और भीम उस पादुका की खोज में निकल पड़े। एक जंगल में उन्हें कुछ कुत्ते युधिष्ठिर की पादुका से खेलते दिखे। जब उन्होंने आकर पूरा माजरा द्रौपदी को कह सुनाया तो गुस्से से तमतमाती हुई द्रौपदी ने कुत्तों की समूची प्रजाति को शाप दे दिया। समूची प्रजाति को शाप देने की वजह ये थी कि किस कुत्ते ने युधिष्ठिर की पादुका चुराई, ये तय नहीं किया जा सकता था। द्रौपदी ने शाप दिया कि एक कुत्ते की वजह से उन्हें लज्जित होना पड़ा है। जैसे उनके निजी क्षणों को किसी और ने देखा, वैसे ही कुत्तों की पूरी प्रजाति अब लज्जित होगी। वो सभी के सामने सहवास करेंगे और हंसी का पात्र बनेंगे। द्रौपदी इस स्थिति में केवल इसी वजह से पहुंची थीं क्योंकि उनके पांच पति थे।
अगर उनका विवाह केवल एक के साथ होता तो शायद इस तरह की स्थिति न आती। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर क्यों द्रौपदी के पाँच पति हुए? वो भी तब जबकि महाभारत की कथाओं के मुताबिक द्रौपदी सामान्य स्त्री नहीं थी, वो तो यज्ञ से जन्मी थी। उन्हें माँ काली का अवतार माना जाता है। इसका उत्तर भी महाभारत की ही एक कहानी से मिलता है। द्रौपदी ने योग्य वर की लालसा में महादेव की साधना की थी। महादेव प्रसन्न हुए तो द्रौपदी ने उनसे कहा कि मैं अपने लिए योग्य वर चाहती हूँ। महादेव ने पूछा, तुम्हारे मुताबिक योग्य वर में क्या गुण होने चाहिए? द्रौपदी ने अपने पति में पाँच गुण चाहे। उन्होंने कहा, मेरा पति धर्म का प्रतीक हो, उसमें हनुमान जैसी शक्ति हो, वो परशुराम जैसा धनुर्धर हो, ऐसा सुंदर हो कि समय भी उसके लिए ठहर जाए और उसमें अतुलनीय सहन शक्ति हो। महादेव ने द्रौपदी की इच्छा पूर्ति का वरदान दिया। हालाँकि ऐसे गुण एक ही व्यक्ति में मिलना बेहद मुश्किल या यूँ कहें नामुमकिन है। लिहाजा द्रौपदी स्वयंवर में भले ही अर्जुन द्वारा जीती गईं, लेकिन उन्हें पांचों भाइयों के साथ रहना पड़ा, क्योंकि वो इन्हीं गुणों के प्रतीक थे। युधिष्ठिर धर्मराज थे, भीम महाबली, अर्जुन धनुर्धर, नकुल बेहद सुंदर और सहदेव में सहन शक्ति अतुलनीय थी। द्रौपदी का वरदान ही उनके लिए अभिशाप बन गया। द्रौपदी के लिए ये गर्व भी था कि उनकी मनोकामना के सभी गुण उनके पतियों में थे, लेकिन ये दुर्भाग्य भी था कि वो गुण एक में नहीं बल्कि पाँच अलग लोगों में थे। द्रौपदी को जब पांचों भाइयों में बांटे जाने की बात पता चली तो उन्हें भी अपने वरदान का एहसास हुआ। लिहाजा उन्होंने इसे अपने ही तप का फल मानकर स्वीकार कर लिया। हालाँकि स्त्री लज्जा की खातिर उन्होंने एक वक्त में एक ही पति के साथ रहने का नियम बनाया था।
यहाँ लड़कियाँ बनती हैं द्रौपदी। हिमाचल के किन्नौर की कॉमन मैरिज में दुल्हन एक होती है, जबकि दूल्हे कई। बहुपति की ये परंपरा सदियों पुरानी है। मनदीप सिंह पुनिया। चंडीगढ़ की पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़ाई कर रहे टेंजिन जंगपा चंद रोज पहले ही हिमाचल के किन्नौर ज़िले में पढ़ने वाले अपने गाँव पंगी लौटे थे। वो अपने कमरे में आराम कर रहे थे कि अचानक उनके पिता ने टेंजिन के बड़े भाई की शादी की खबर दी। लेकिन शादी केवल भाई की नहीं थी, साथ में टेंजिन को भी विवाह करना था।
और उसी लड़की से जिससे भाई का रिश्ता तय हुआ। इसे कहते हैं कॉमन मैरिज या बहुपति विवाह। खबर सुनकर आप भले चौंके हों, लेकिन टेंजिन उसी तरह शांत रहे। उनके लिए इस तरह की शादियाँ कोई अचरज की बात नहीं। टेंजिन बताते हैं, मेरे पिता के तीन छोटे भाई और हैं। सभी की शादी मेरी माता देवबू जंगपा के साथ हुई, यानी चार भाइयों की एक साझा पत्नी। इस विवाह में हम दो भाई और एक बहन हैं। हम तीनों भाई बहन डॉक्यूमेंट्स में पिता की जगह चारों भाइयों में सबसे बड़े करुण जंगपा का नाम लिखते हैं। किन्नौर जिला भारत तिब्बत बॉर्डर से सटा है। ऊँचे ऊँचे पहाड़ और इनसे निकलने वाली सतलुज नदी के इर्द गिर्द बसे देहातियों को कहते हैं किन्नौरी। अधिकतर बौद्ध धर्म से ताल्लुक रखते हैं। कम तापमान, अल्ट्रावायलेट किरणों की अधिकता, लोगों में आयोडीन की कमी, सीमित संसाधन और समुद्र तल से 2400 मीटर से लेकर 6800 मीटर तक ऊँचे दुर्गम इलाके में अब भी बहुपति प्रथा जैसी सदियों पुरानी परंपरा संरक्षित है। किन्नौर के वरिष्ठ पत्रकार सीताराम नेगी कहते हैं कि यहाँ बहुपति प्रथा अब सिकुड़ रही है। बाहरी दुनिया के संपर्क में आने के कारण इस प्रथा की प्रासंगिकता को लेकर बहस जारी है, लेकिन किन्नौर की जीवन शैली में इसका सामाजिक महत्व अब भी है। वो बताते हैं, किन्नौरी भाषा में हम इस तरह के विवाह को नम्फो पोशमा कहते हैं, लेकिन आजकल कॉमन मैरिज शब्द ही ज्यादा चलन में है। ये शादी आम शादियों जैसी नहीं होती। आमतौर पर लड़की वाले रिश्ते के लिए लड़के के घर जाते हैं। किन्नौर में इसके उलट लड़की का हाथ मांगा जाता है। लड़की के घर वालों के हाथ पैर जोड़ने पड़ते हैं। सिर्फ परिवार ही नहीं बल्कि लड़की और उसकी सहेलियों को भी मनाना पड़ता है। कॉमन मैरिज के लिए सबसे ज़रूरी है लड़की की रजामंदी। लड़की अगर मना कर दे तो ये शादी भी नहीं होती। शादी की तरह इसकी रस्में भी अलग हैं। तय तारीख को लड़के वाले लड़की के घर बारात लेकर जाते हैं। अगर बारात में देरी हुई तो लड़की के घर का दरवाज़ा बंद मिलता है, जिसको खुलवाने के लिए लड़के वालों को तमाम मिन्नतें करनी पड़ती हैं, जुर्माना चुकाना पड़ता है। अगर कहीं दुल्हन की सहेलियाँ शरारती हुई तो कई बार वे दूल्हे को जूते की माला तक पहना देती हैं। इस तरह मुख्य दूल्हा सबसे बड़ा भाई बनता है। किन्नौरी में दूल्हे को कहते हैं लाड़ा। जब भी कोई रस्म होती है तो लाड़ा आगे बैठता है और छोटे भाई उसके पीछे। पूरी शादी लामा की देखरेख में होती है। अच्छी बात है कि यहाँ दहेज जैसा रिवाज नहीं है। लड़के वाले ही लड़की के परिवार को चिलगोजे और दूसरे देसी फलों से बनी मालाएँ पहनाते और उपहार देते हैं। शादी में पहुँचे मेहमान यहाँ का लोक नाच नाती भी करते हैं।
नम्फो पोशमा की बात करते करते उम्र दराज सीताराम थोड़ा ठहर गए। शायद किसी पुरानी याद ने घेर लिया। फिर कहने लगे, अब ऐसे विवाह एकाध ही देखने को मिलते हैं। बमुश्किल दस प्रतिशत लोग ही अब इस तरह की शादी में ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं। शिक्षा, मेडिकल सुविधाओं, मोबाइल इंटरनेट और बाहरी दुनिया से मेलजोल बढ़ाने के कारण यहाँ जीवन अब आसान हो गया है। सीताराम से बात कर पता चला कि पहले संसाधन कम थे और जीवन गुजारना कठिन। ऐसे में कॉमन मैरिज आम थी ताकि किन्नौर की सीमित ज़मीन न बटे और कमाने वाले ज़्यादा हाथ हों। अब तो साधन ही साधन है। सीताराम ने भी कॉमन मैरिज नहीं की। वो चार भाई हैं और सबकी अलग शादी हुई है। उनकी ज़मीन का बंटवारा भी हो गया है। उन्होंने आगे बताया कि अगर हम कॉमन मैरिज करते तो ज़मीन सिर्फ़ सबसे बड़े वाले के नाम ही रहती और उसके बाद हमारे लड़कों के नाम हो जाती, महिलाओं के नाम ज़मीन नहीं होती। तुरंत ही एक सवाल मेरे दिमाग में आया कि अगर महिलाओं को ज़मीन में हक नहीं तो क्या होगा अगर कोई लड़की कुंवारी रह गई? उसका गुजारा कैसे चलेगा? कहाँ रहेगी? क्या खाएगी? सवाल पूछा तो सीताराम ने बताया कि बेशक कागजों पर महिलाओं का नाम नहीं होता, लेकिन घर की असली मालकिन वही समझी जाती हैं। घर की चाबी उनके पास रहती है। कोई लड़की कुंवारी रह जाए तो उसका भाई न घर से निकाल सकता है और ना खेत से। वो अपने भाइयों के साथ ही मिलकर गुजर बसर करेगी। सीताराम कहते हैं, यहाँ किन्नौर में बहुतेरी बिन ब्याही औरतें मिल जाएँगी जो अपने भाइयों के साथ रह रही हैं। हालाँकि अब किन्नौरी महिलाएँ ज़मीन के लिए संघर्ष करने लगी हैं। महिला कल्याण परिषद बनाई है, मुकदमे किए हैं, लेकिन ऐसी महिलाओं की संख्या बहुत कम है। सूखी लकड़ी से तलाक। सीताराम के उलट किन्नौर में ही हीरा नेगी और दो छोटे भाइयों ने कॉमन मैरिज को चुना है। सबसे बड़े हीरा नेगी शिमला में क्लर्क की सरकारी नौकरी करते हैं और वहीं रहते हैं। कॉमन मैरिज कैसी चल रही है? उन्होंने हँसते हुए जवाब दिया, अभी तक तो अच्छी है। अब बच्चे भी बड़े हो गए हैं और यहाँ मेरे पास शिमला में रहकर ही पढ़ाई कर रहे हैं। मेरी पत्नी गर्मियों में किन्नौर चली जाती है, वहाँ छोटे भाई भी हैं और हमारे खेत भी। सर्दियों में यहाँ मेरे पास शिमला आ जाती है। कॉमन मैरिज के बारे में गहराई से जानने के लिए मैंने हीरा नेगी से पूछा, जब तक सब सही चल रहा है तब तक ठीक है। फ़र्ज़ कीजिए कि आपका कोई छोटा भाई इस शादी से सहमत न हो तो क्या वो दूसरी शादी कर सकता है? या आपकी पत्नी आप सभी से तलाक लेना चाहे तो कैसे होगा?
हीरा नेगी ने बताया, आमतौर पर ऐसा होता नहीं, लेकिन पिछले कुछ दिनों में कुछ केस आए हैं जहां छोटे भाइयों ने कॉमन मैरिज से अलग होकर दूसरी शादी कर ली। तलाक की नौबत आने पर दोनों परिवार जुटते हैं। शादी तय कराने वाले के सामने लड़के लड़की के बयान दर्ज किए जाते हैं और फिर सूखी लकड़ी तोड़ी जाती है। यूं टूटता है रिश्ता। कई बार ऐसा होता है कि पत्नी किसी एक भाई को ज्यादा समय देने लगती है। हीरा नेगी के मुताबिक ये स्वाभाविक है। जो महिला को सम्मान देगा, घर चलाएगा और जिम्मेदारी निभाएगा, उसे ही वो ज्यादा पसंद करेगी। आमतौर पर इसके बाद भी लड़ाई या मनमुटाव की नौबत नहीं आती, क्योंकि ये सच्चाई पूरा परिवार समझ रहा होता है। क्या आज की लड़कियां भी कॉमन मैरिज के लिए तैयार हो जाती हैं? ये सवाल सृष्टि कुमारी से था। उन्होंने उल्टे सवाल किया कि एक लड़की एक से अधिक पतियों की जिम्मेदारी कैसे निभा पाएगी? फिर कहने लगी कि अब लड़कियां एक ही लड़के से शादी करना चाहती हैं, परिवार वाले भी इसे समझते हैं। कई तरह के डेटा से पता चला है कि कॉमन मैरिज का चलन कम हुआ है। किन्नौर के कॉमन मैरिज कल्चर पर रिसर्च करने वाले डॉक्टर राजेश गौतम बताते हैं, मैंने अपनी रिसर्च के दौरान पाया था कि करीब तेरह प्रतिशत किन्नौरी लोग कॉमन मैरिज में हैं। इस परंपरा के शुरू होने को लेकर कई तर्क हैं, मसलन लड़कियों की कमी, संपत्ति का बंटवारा रोकना, पारिवारिक एकजुटता, पति का लंबे समय तक घर से दूर रहना। एक तर्क है कि किन्नौरी और जौनसारी लोग पांडवों के वंशज हैं। हालांकि मुझे ये व्याख्या गलत लगती है। महाभारत में पांडवों को छोड़कर किसी और ने कॉमन मैरिज नहीं की। डॉक्टर गौतम का मानना है कि किन्नौर की विषम परिस्थितियों में कॉमन मैरिज जीवन को आसान बनाने की राह थी। इससे कम संसाधन में भी अच्छे से रहने और जनसंख्या कम रखने में मदद मिली।